हेलो गईस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नहें वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गईस कि टेक्नो स्पार्क गो फोन में आप लोग ऑटो पावर ओफ प्रोब्लेम को कैसे सॉल्ब कर सकते हो अगर आपके पास एक टेकनो सपार्गो फॉन है और इस फॉन में आपको पावर ओफ प्रोब्लम देखने को मिल रहा है अपका जो यह फॉन है वह आटोमेटिकली ओफ हो जा रहा है या कुछ यह ऐसा लगर है कि कि किसी ने टाइमर लगा के रखा है उस टाइम पे आप का यह phone automatically बंद हो जा रहा है तो कैसे आप लोग इस problem को solve करोगेगा इस तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को like कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए तो चलिए system last में जाना है गास last में आपको एक option देखने को मिलेगा system का तो इस system के option पर क्लिक कर दीजिये क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक option देखने को मिलेगा schedule power on and off and restart का तो इस option पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यहापर देख सकते है power off का option है power on का option है अगर power off का option यहापर on है तो आपके phone में जो है यहापर timer set होगा और उसी time में जो है आपका यह phone automatically बंद हो जाएगा अगर आपको यह problem solve करना है तो इन दोनों को यहापर से बंद करके रखेंगे तो देख सकते है यहापर दोनों को आपने बंद कर दिया बंद करने से यह problem solve हो जाएगा और अगर आपका जो phone है automatically restart हो रहा है तो यह option on होगा इसको आप लोग बंद कर दिजे इसको बंद करने से आपका phone जो है वो automatically restart नहीं होगा यहापर आप लोग जो इसको यूजब भी कर सकते हो अगर आपको auto power on off करना है तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने techno spark go phone में auto power on and off problem को solve कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसाना हो तो वीडियो को like कर दिजे और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजे मिलते कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई